Hello friends, मैं हूं आपका दोस्त अकरम और एक बार से फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Akram fashion designer में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं हम लेडीज़ पैंट में कट किस तरह से बना सकते हैं। दोस्तों, वैसे तो कट कई तरीके से बनाए जाते हैं, जैसे सिलाई वाला कट होता है, तुरपाई वाला कट होता है और गुम वाला कट होता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बनाएंगे जो हमारा सिलाई वाला कट होता है उसको हम आसानी से किस तरह से बना सकते हैं। दोस्तों, जो सिलाई वाला कट होता है उसको बनाने में हमें ज़्यादा परेशानी नहीं होती है और दोस्तों वो किस तरह से बनाया जाता है आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं। दोस्तों, आपको क्या करना है, आपको हमारी वीडियो को पूरा देखना है और अच्छे तरीके से वीडियो को समझना है। और दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ जाती है तो इसको लाइक कर लेना है और दोस्तों और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो दोस्तों, टाइम को ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हैं पैंट में या फिर प्लाजो में हम कट किस तरह से बना सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, पैंट में कट बनाने के लिए ये हमारा फ्रंट वाला हिस्सा है और ये हमारा बैक वाला हिस्सा है। दोस्तों, इन दोनों को हम एक साथ यहाँ से अटैच करेंगे और यहाँ से अटैच अटैच करने के बाद दोस्तों हम इसमें लगाएंगे सिलाई। दोस्तों, हम ये एक पैर का जो पैंट का कट है उसको ही तैयार कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जब भी आप सिलाई को ले आएंगे तो यहाँ पर ये जो आपको निशान नज़र आ रहा है ये हमारी फिक्स लंबाई का निशान है। अब यहाँ से आपको निशान लगाना है, आपको कट कितना चाहिए, तो यहाँ पर हम इसमें ढाई इंच का कट है जो वो तैयार रखने वाले हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ जो ये निशान है इसके ऊपर से मैंने यहाँ पर ढाई इंच पर कट का जो निशान ये लगा लिया है। इस सिलाई को मैं सिर्फ यहीं तक ही लगाऊंगा और उसके बाद सिलाई को यहाँ से पक्की कर लेंगे। और इस तरह से दोस्तों पक्की करने के बाद इसको हम कैंची से इस धागे को काटेंगे। इस तरह से पक्की करने के बाद देखिए दोस्तों, हम सिलाई को यहाँ से हटा लेंगे और इस तरह से सिलाई लगाने के बाद देखिए दोस्तों, हमें ये जो हमारा कपड़ा है हम इसको इस तरह से बिछाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये जो हमारी मोरी वाला हिस्सा है हमने अब इसको इस तरह कर लिया है और इस तरह से इसको ये देखिए दोस्तों, ये जो हमने सिलाई लगाई है इसको यहाँ पर हम हल्का हल्का सा इससे सिलाई कर लेंगे। और ये सिलाई करने के बाद दोस्तों ये जो हमारा एक हिस्सा है हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर इस इसको एक पैर के बराबर है जो फोल्ड कर लिया है और इस तरह से फोल्ड करने के बाद फ्रेंड्स हम इसके ऊपर एक सिलाई लगाएंगे किनार की। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर सिलाई जब भी आपकी आ जाएगी तो आपको सिलाई को यहाँ से इस तरह से घुमा लेना है और अब हमारा दूसरे वाला हिस्सा है इसको भी इसी तरह से फोल्ड करना है और इसके ऊपर किनार की सिलाई लगानी है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने सिलाई जो लगा ली है। दोस्तों, ये जो हम कट बनाने जा रहे हैं ये कट बनाने का सबसे आसान सरल तरीका है। दोस्तों, इससे सरल तरीका आपको है जो कहीं नहीं मिलेगा। ये सिलाई लगाने के बाद जो हमारी लंबाई का निशान है वो यहाँ पर आ रहा है। सेम इसी तरह से एक निशान हम यहाँ लगाएंगे हमारे दूसरे वाले हिस्से में। ये निशान लगाने के बाद दोस्तों हम इसको यहाँ से इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने इसको है जो फोल्ड कर लिया है और इस तरह से फोल्ड करने के बाद हम इसको इस तरह से इसके कपड़े के इसके अंदर डालेंगे इस तरह से। और इस तरह से दोस्तों इसको डालने के बाद हम इसके ऊपर अब सिलाई लगाएंगे।
ये देखिए दोस्तों, जब भी आपकी सिलाई यहाँ पर आ जाएगी तो आपको सिलाई को इस तरह से घुमा लेना है। और यहाँ पर ये जो देखिए दोस्तों, ये जो हमने पहले से सिलाई लगा रखी है, जो कि हमारी इस पट्टी को हमने फोल्ड करने के लिए लगाई थी, इसी के ऊपर से इस सिलाई को यहाँ पर हमें बाहर की तरफ निकाल देना है। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर हमारा एक वाला हिस्सा है, इसको जो सिलाई को लगा लिया है। अब हम जो हमारा दूसरा वाला कपड़ा है इसको ऊपर भी हम इसी तरह से हम इसको सिलाई को लगाएंगे। ये देखिए, इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और इस तरह से फोल्ड करने के बाद इसको इस तरह से मिलाएंगे। ये देखिए दोस्तों, इसको इस तरह से मिलाने के बाद हम सिलाई को दोबारा सिलाई शुरू करेंगे यहाँ से। ये जो हमने पहले से ही सिलाई लगा रखी है कट के ऊपर, इसी सिलाई के ऊपर हम यहाँ पर एक सिलाई को लगाएंगे। इस तरह से सिलाई देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर लगा ली है और ये सिलाई लगाने के बाद इस सिलाई को हम यहाँ से बाहर निकाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने सिलाई हमारी है जो लगा ली है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारे कट हैं जो बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। और ये जो कट हमने आपको बनाकर बताए हैं, ये कट बनाने का सबसे आसान तरीका है। जो हमारी सिलाई है खास तौर से उन लोगों के लिए है जो सिलाई की स्टार्टिंग कर रहे हैं और उनको कट अभी अच्छे तरीके से बनाना नहीं आता है, लेकिन आप इस ऐसे कट बनाकर अपनी सिलाई को शुरुआत कर सकते हैं। दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो और आज की वीडियो में हमने आपको बताने की कोशिश की है आप बिल्कुल सिंपल वाला कट जिसमें आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, वो कट आप किस तरह से बना सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे आप गुम कट किस तरह से बना सकते हैं। तो दोस्तों थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए और आप हमसे जुड़े रहिए। हम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों साथ में आप बेल आइकन के बटन को भी दबा लीजिए, क्योंकि दोस्तों जब हम कोई भी नई वीडियो डालेंगे तो सबसे पहले वो आप तक पहुंच जाएगी और आप कुछ नया सीख सकें। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे कोई इसी तरह की अगली और यूजफुल काम की वीडियो में। जब तक के लिए all the best, thanks for watching my video.